Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम देखने वाले हैं how to prepare current affairs for IBPS PO। आप सभी जानते हैं कि 19 और 20 अक्टूबर को IBPS PO prelims exams हुए और अब जो मेंस एग्ज़ाम है ये 30 नवंबर 2024 को होने वाला है। तो हमारा जो फोकस रहने वाला है इस वीडियो में वो है general awareness related to economy and banking. ये आपका 40 मार्क्स, 40 क्वेश्चंस और 35 मिनट्स आपको मिलने वाले हैं। ठीक है, टाइम ड्यूरेशन की कोई टेंशन नहीं है। मेन है कि क्वेश्चंस किस तरह से आपके पास पूछे जा रहे हैं करंट अफेयर्स के, ये हम आपको, मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, मैं पिछली बार का जो IBPS PO में जो जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चंस पूछे गए थे वो कुछ क्वेश्चंस मैं आपके सामने लेकर आया हूँ और हम इनका नेचर जानने की कोशिश करेंगे। मैं ये नहीं कहूँगा कि नेचर बिल्कुल यही रहेगा, पर इतना ज़रूर रहेगा कि जो करंट अफेयर्स सेक्शन है वो अभी भी डोमिनेट ही करता है। ठीक है, अब आप ऐसा ना हो कि आपने R R B P O, R R B, P O या फिर क्लर्क या फिर I B P S clerk में आपने कोई क्वेश्चन देखा फेस्टिवल का, जैसे भी केरल से संबंधित कोई क्वेश्चन आ गया या फिर बोट रेस से संबंधित क्वेश्चन आ गया, तो आप करंट अफेयर्स को तो बैक सीट पर आपने डाल दिया और आप फेयर फेस्टिवल वगैरह पे अपना टाइम देने लगे, या फिर इंडियन पॉलिटी का क्वेश्चन पूछ लिया तो आप वहीं से ही पॉलिटी पूरी पढ़ने लगे। ठीक है, ये आपका कोर एरिया नहीं है, आपका कोर एरिया है करंट अफेयर्स, वो भी बैंकिंग और इकोनॉमी से संबंधित। आपका वो पहले पूरा नहीं हुआ है और आप किसी और क्षेत्र में भटक रहे हैं। ठीक है, तो जो ये फोमो होता है ना, फियर ऑफ मिसिंग आउट, यानी कि कहीं मैं ये तो नहीं मिस कर रहा हूँ, ये तो, कहीं मैं ये तो नहीं मिस कर रहा हूँ, वो आपके पास बाद में आना चाहिए। पहले आप अपना जो कोर एरिया है उसको तो पहचानिए, वो है आपका करंट अफेयर्स। आप खुद से पूछिए, आपने कई ऐसे, कई एस्पिरेंट ऐसे होंगे जिन्होंने अभी ये तीनों ही एग्ज़ाम दिए हैं। ठीक है, आपका कौन सा एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ है, आप उसे क्वेश्चंस देखिए और खुद से पूछिए कि जो करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे क्या वो आप कर सकते थे या नहीं कर सकते थे। ठीक है, बिल्कुल कर सकते थे। अगर वो करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है तो आपको करने चाहिए थे वो क्वेश्चन, पर आपने नहीं करे। क्यों? क्योंकि आप या तो इस मिथ में रह गए कि पिछले 3-4 महीने का ही करंट अफेयर्स पूछा जाएगा, या फिर आप इसमें रहे केवल एमसीक्यू पढ़कर ही काम चल जाएगा। ठीक है, तो इन चीज़ों के बारे में हम आगे बात करेंगे। पहले आप ये क्वेश्चन देखिए। नोबेल पीस प्राइज से क्वेश्चन पूछा, करंट अफेयर्स, ठीक है, पूरा करंट अफेयर्स है, मतलब पिछले बारी की हम बात कर रहा हूँ। डीबीटी से क्वेश्चन पूछे, चलिए इसको रख देते हैं, स्टैटिक मान लेते हैं, हो सकता है करंट अफेयर्स से संबंधित रहा हो उस वक्त। ठीक है, मैं एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं जानता, पर इस तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे। जीएसटी पूछा गया था, highest collection month, current affairs. Incremental CRR cash reserve ratio संबंधित करंट अफेयर्स से क्वेश्चन आया था। ठीक है, तो सीए मान लेते हैं इसको। One nation one election committee head पूछा था, current affairs. UNESCO related question पूछा था, करंट अफेयर्स। ठीक है, अगर ये स्टैटिक भी होता तो आपको ऑर्गेनाइजेशन के बारे में तो मालूम होना ही चाहिए, क्योंकि यूनेस्को, वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ ये हमेशा चर्चा में बने रहते हैं। Three D post office construction से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, करंट अफेयर्स। अभी तक हमने क्या देखा, केवल ये डीबीटी एक हमने मान के चल रहे हैं कि एक अलग सा क्वेश्चन था।
इसराइल के आयरन डोम से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, तो ये तो हमेशा पूछा ही जा रहा है, इसके बारे में आपको मालूम ही होगा। फिर से हम इसको ले लेते हैं करंट अफेयर्स। ओलंपिक 2028 से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, ये भी करंट अफेयर्स मान के चल लीजिए। और जीडीपी प्रोटेक्शन पूछा गया, आईएमएफ हो गया और वर्ल्ड बैंक हो गया, आरबीआई का हो गया, एसबीआई का हो गया, जो भी ये लोग अपनी रिपोर्ट लाते हैं। Digital payment index current affairs, GIC ownership से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, इसको मैं करंट अफेयर्स भी कह सकता हूँ, क्या पता करंट अफेयर्स संबंधित कुछ रहा उस वक्त, या फिर स्टैटिक भी मैं आपको कह सकता हूँ। इंडियन पोस्ट पेमेंट और सिडबी कोलेब्रेशन हुआ था, current affairs. Capital market regulation question related to India's capital market, चलिए इसको स्टैटिक में रख सकते हैं। One district one product scheme संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, करंट अफेयर्स। सीएसआर संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, चलिए स्टैटिक मान के चल लेते हैं, हो सकता है करंट अफेयर्स का पूछा गया हो। एशियन गेम्स 2023 से क्वेश्चन पूछा गया था, करंट अफेयर्स। अब आप खुद ही देखिए और इसी तरह से आप खुद कैटेगराइज कीजिए, अभी जो हाल ही में तीन एग्जाम्स हुए हैं उनमें कितने करंट अफेयर्स पूछे गए और कितने स्टैटिक क्वेश्चन थे। अब यहीं पर अगर मैं बीच में कोई आपके पास एक फेयर एंड फेस्टिवल या फिर ट्राइब का क्वेश्चन उठाकर लिया हूँ, ठीक है, या फिर नेम्स एंड सोब्रिकेट्स जो होते हैं, सिटीज़ एंड सोब्रिकेट्स वो लिया हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं आप इन चीज़ों को बैक सीट पर डालोगे और उसको पढ़ने लग जाओगे अपने बचे हुए चालीस दिन में। तो चालीस दिन की रणनीति क्या रही ये मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा, ठीक है, और बताऊँगा कि किस तरह से आप अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। पहले मैं इसको थोड़ा रफ कर देता हूँ क्योंकि यहीं से हम आइडिया लेंगे कि किस तरह से हमें आगे फर्दर मूव करना है। अब देखिए, पहली बात तो ये फिक्स हो गई कि आपका जो एग्ज़ाम है ये तो आप सभी जानते हैं। एक मिनट आप मुझे एक, एक मिनट दीजिएगा। ये हम सभी जानते हैं कि आपका एग्ज़ाम है नवंबर लास्ट में, ठीक है, नवंबर लास्ट में आपका एग्ज़ाम है, ठीक है। और अब आपके पास पहली बात तो ये है कि आप करंट अफेयर्स कितना पढ़ें, ठीक है। जिस तरह से ट्रेंड रहा है, आपने देखा कि किसी एग्ज़ाम में अप्रैल या मई का वेटेज ज़्यादा रहा, कहीं पर अगस्त का वेटेज ज़्यादा रहा, ठीक है। तो हम कोई श्योर शॉर्ट नहीं कह सकते कि इन महीनों से ही पूछा जाएगा, मतलब पिछले तीन महीने से चार महीने से। तो जो मैं आपको मानता हूँ, अभी आपके पास सफिशिएंट डेज़ हैं, फोर्टी डेज़ हैं, जो मुझे लगता है आपको लेकर मार्च से आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि अगर आप जनवरी फरवरी पढ़ें, वहाँ से मान लीजिए इन दोनों क्वेश्चन मंथ से मिलाकर केवल एक क्वेश्चन आया, ठीक है, तो आप जितना यहाँ टाइम दोगे इन दोनों में, इतने आप बाकी के मंथ्स में टाइम दीजिए, वो आपके लिए ज़्यादा आउटपुट देगा। तो मार्च से लेकर आप नवंबर ट्वेंटी तक आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि सफिशिएंट टाइम है आपके पास, फोर्टी डेज़ का टाइम है, ठीक है। ये बात आपकी क्लियर हो गई। अच्छा, अब एक बात आप ये जानिएगा, ये मैंने आपकी बात क्लियर कर दी। अब करंट अफेयर्स में आप ये देखिएगा, देखिए बैंकिंग बैंकिंग करंट अफेयर्स और या फिर इससे टर्मिनोलॉजी संबंधित क्वेश्चंस जो आते हैं, टर्मिनोलॉजी संबंधित, और स्टैटिक, ये आपको खुद प्लान करना है बात के लिए, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, नवंबर के जो, अ, अक्टूबर के जो दस दिन बचे हुए हैं और, अ, नवंबर के जो दस दिन हैं, ठीक है, उनमें आप अपना कंप्लीट कीजिए करंट अफेयर्स ट्वेंटी डेज़ में। और जो बाकी के आपके पास ट्वेंटी डेज़ बचते हैं उनमें आप बैंकिंग और स्टैटिक या फिर जो भी आपका, अ, प्रीवियस छूटा हुआ करंट अफेयर है उसको कवर कीजिए, ठीक है। एग्ज़ाम ये मानकर चलिए आप कि आपका एग्ज़ाम, अ, नवंबर ट्वेंटी को है, ठीक है। जब आप नवंबर ट्वेंटी को मान के चलोगे तभी आप स्पीड अप कर पाएंगे। अब देखिए आपको कितना भी टाइम दे दिया जाए, हर व्यक्ति के साथ होता है। मान लीजिए एग्ज़ाम आपका ये कह दिया जाए कि दिसंबर लास्ट में होगा, ठीक है, एग्ज़ाम, तब भी आप अपना करंट अफेयर्स पूरा नहीं कर पाओगे, क्योंकि आदमी उसी तरह से फिर अपनी पढ़ाई को की जो स्पीड है वो कम कर देता है, ठीक है। तो ये बात आपको समझनी चाहिए। आप अपना एडवांस कीजिए कि मेरा एग्ज़ाम जो है बीस नवंबर को है। अब आप ये देखिएगा, अब देखो अगर मैं आपको यहाँ पर बताऊँ ये क्वेश्चन नोबेल पीस प्राइज़ से क्वेश्चन पूछा गया। नोबेल पीस प्राइज़, हाँ, नोबेल जो प्राइज़ है वो हाल ही में, अ, अनाउंस हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा है, ये आपको पूरा करना है। अवार्ड्स तो आपको सारे ही पढ़ के जाने हैं। अच्छा, जीएसटी संबंधित क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। अब ये मत सोचिएगा कि अगर आपसे अभी ओलंपिक से संबंधित या फिर, अ, टी ट्वेंटी क्रिकेट से संबंधित कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया तो आगे भी नहीं पूछा जाएगा। वही जो क्वेश्चन उन्होंने पूछ लिए वो तो ख़त्म हो चुके हैं उनके पास। अब जो क्वेश्चन बचते हैं वो यही तो कोर एरिया बचता है, तो इनके और प्रबल, अ, चांसेस बन जाते हैं कि आपसे क्वेश्चन पूछे जाएँ। अच्छा, अ, वन नेशन वन इलेक्शन की हाल ही में रि-, रिपोर्ट दी थी, ठीक है। तो काफ़ी आप नेचर समझिए कितना महत्वपूर्ण मैटर ये रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। अच्छा, यूनेस्को से संबंधित, अब यूनेस्को ने, अ, यूनेस्को से संबंधित क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। अ, वर्ल्ड हेरिटेज साइट का भी हाल ही में कन्वेंशन हुआ था भारत में, ठीक है। कौन-कौन सी नई साइट्स जुड़ी हैं भारत की ओर से, आसाम की साइट थी, ठीक है, वहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और भारत रत्न से संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है, भारत रत्न, ठीक है, हाल ही में जो भारत रत्न दिए गए थे, रतन टाटा जी का निधन हुआ है तो रतन टाटा जी से संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये कोर एरियाज है, ये आपको पहचानने पड़ेंगे, ठीक है। अब आप इस चीज़ में मत लीजिएगा कि आप बहुत ही पुराने करंट अफेयर्स में चले जाएं, ठीक है, क्योंकि ये हाल ही के करंट अफेयर्स रहे हैं और चर्चा में रहे हैं। अब आप ये देखिए, इसराइल के आयरन डोम से क्वेश्चन पूछा, ठीक है। अब आजकल क्या-क्या चर्चा में चल रहा है, हिजबुल्लाह, हाउती, हमास, ठीक है। तो कौन-कौन सी कंट्रीज़ इनसे लिंक्ड हैं ये आपको मालूम होना चाहिए। जैसे यहाँ पर लेबनान आ गया आपका, ये यहाँ पर गाज़ा में स्थित है हमास, ठीक है, हाउतीज यमन से संबंधित हैं, तो ये सभी आपको मालूम होने चाहिए। अच्छा, अब सबसे महत्वपूर्ण बात जो आप छोड़ देते हैं और काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, S C O, BRICS, ASEAN, BIMSTEC, ठीक है, आ, ये जो मेन मेन समिट्स आपकी होती हैं, क्वाड, क्वाड को आप अभी इन इनसे अलग रखिए, ठीक है। ये जो समिट्स हैं 2023 में किसने होस्ट की, सीओपी भी, सीओपी 2023 में किसने की, 2024 में कौन कर रहा है और 2025 में कौन करेगा, ये आपको मालूम होना चाहिए। सेम ओलंपिक्स आपको मालूम होने चाहिए, पिछला ओलंपिक किसने किया था, आगामी ओलंपिक कौन करेगा, Asian games, national games, national games Uttarakhand host करेगा ना, तो उससे संबंधित आपको पता होना चाहिए कि पहले नेशनल गेम कब हुए थे, अगले कब होने वाला है, ठीक है। और कॉमनवेल्थ गेम्स हमने देखा स्कॉटलैंड होस्ट करने वाला है, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि स्कॉटलैंड को करना पड़ रहा है, स्कॉटलैंड से पहले किसको दिए गए थे राइट्स, ऑस्ट्रेलिया को, पर ऑस्ट्रेलिया ने हाथ खड़े कर दिए थे, ठीक है। और इस तरह के जो कोलेब्रेशन होते हैं बैंक्स और किसी एजेंसी के बीच में, ठीक है। अच्छा, अब कई बार हम देखते हैं कि आर आर बीज पर जुर्माना लगाया जाता है, कोऑपरेटिव बैंक्स पर जुर्माना लगाया जाता है, वो सभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए कोई पब्लिक सेक्टर बैंक या फिर प्राइवेट बैंक है, जैसे एच डी एफ सी हो गया, आई सी आई सी आई हो गया, इन पर जो फ़ाइन लगता है ना, ये आपके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। बाकी के फ़ाइन वगैरह आपको ज़्यादा पढ़ने की नीड नहीं है। स्कीम लॉन्च हुई है इतनी सारी हाल ही में, पीएम इंटर्नशिप स्कीम लॉन्च हुई है, वहाँ से आप क्वेश्चन देख सकते हैं। और ठीक है, पीएम इंटर्नशिप से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और एक वो सौर ऊर्जा वाली है, ठीक है, पीएम सौर योजना से संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है। इनकी डिटेल आपको पढ़नी होगी, कितने गीगावाट या मेगावाट की ऊर्जा वहाँ पर स्थापित की जा सकती है, उत्सर्जित की जा सकती है, इस तरह क्वेश्चंस आपको देखने होंगे, ठीक है। तो मोटा मोटा ये है कि आप पहले अपना करंट अफेयर्स पूरा कीजिए, और वो भी डिटेल के साथ, डिटेल करंट अफेयर्स आपको पढ़ने हैं। अब उसके बाद जब आप ये पढ़ लेंगे, ठीक है, अपने जो मैंने 20 दिन बताया, उसके बाद आपके पास 20 दिन और बचेंगे, उसके बाद आप पढ़िए अपना बैंकिंग अवेयरनेस। बैंकिंग अवेयरनेस, देखिए बैंकिंग अवेयरनेस में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, जहाँ पर बच्चे सबसे ज़्यादा अटकते हैं, एक तो आरबीआई से संबंधित ही क्वेश्चन हो जाए, चाहे वो ओम्बुड्समैन का हो या फिर आरबीआई संबंधित किसी एक्ट का हो। दूसरा होता है कैपिटल मार्केट से संबंधित, बॉन्ड, डिबेंचर्स, ये सब जो आते हैं कैपिटल मार्केट, ठीक है। इन दो चीज़ों से बच्चे सबसे ज़्यादा उलझते हैं, ठीक है। ट्रेजरी बिल, ये सभी जो क्वेश्चंस बनते हैं, तो ये दो चीज़ें आपको अपनी कंफर्म करनी है। ये कैसे करनी है मैं आपको बताऊंगा। अगर आपका बैंकिंग अवेयरनेस भी टाइम पर हो जाता है, उसके बाद आप फिर वो स्टैटिक पढ़ सकते हैं। मैं तो ये कहूँगा स्टैटिक पर भी आप अपना समय ना दें, आप जो करंट अफेयर्स हैं इनको कई बार पढ़ें, कम से कम चार पाँच बार आप इन चालीस दिन में पढ़िए। ये ना हो कि चालीस दिन तक आपने केवल एक ही बार करंट अफेयर्स खींच लिया, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जब तक आप सेल्फ एनालिसिस नहीं करेंगे, आप एग्जामिनर के माइंड को जानिए कि आईबीपीएस चाहता क्या है आपसे, क्या पूछना चाहता है। आईबीपीएस क्लर्क का एग्ज़ाम देखिए, देखिए मैं ये कहूँगा कि आरआरबी पीओ और आईबीपीएस क्लर्क इन दोनों में जो क्वेश्चंस पूछे गए उसमें एस्पिरेंट ये नहीं कह सकते कि पढ़ा हुआ नहीं आया था, ठीक है, ये आपने पढ़ा नहीं होगा वो बात अलग है, पर ऐसा नहीं कह सकते पढ़ा हुआ नहीं था। काफ़ी बैलेंस्ड पेपर था दोनों का, अगर हम जनरल अवेयरनेस की बात करें। आरआरबी क्लर्क थोड़ा लीक से हटकर पेपर आया था, इसमें आप लोग कह सकते हैं कि आईबीपीएस ने पता नहीं क्या पूछा, ठीक है, यहाँ पर आप कह सकते हैं। और मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आईबीपीएस पीओ भी अच्छा क्वेश्चन बनेगा, ठीक है, क्वेश्चन अच्छे होंगे। आप, आपको केवल अपना माइंड कंसंट्रेट करना है और इधर उधर नहीं भागना है, फोकस केवल करंट अफेयर्स पर करना है, जल्दी निपटाना है, उसके बाद आपको बैंकिंग अवेयरनेस की ओर मूव करना है, ठीक है। तो ये आपकी सिंपल स्ट्रेटजी रहने वाली, ज़्यादा इधर उधर नहीं भागना है, ठीक है। और कई एस्पिरेंट्स हैं जिनको मॉक में कम नंबर आ रहे हैं, ठीक है, तो उस चीज़ को आप पीछे रखिए। आप खुद ही देखिए, आपने मॉक लगाए होंगे करंट अफेयर्स के, ठीक है, और एग्ज़ाम में क्या पूछा गया, ठीक है, आप खुद देख लीजिए उनकी क्या रिलेवेंसी बनती है। अगर आपको लग रहा है कि मॉक रिलेवेंट है तो आप लगा सकते हैं, अगर आपके पास टाइम नहीं है, ठीक है, मॉक लगाने चाहिए, मैं नहीं कह रहा हूँ मॉक नहीं लगाओ, मॉक लगा सकते हैं आप, करंट अफेयर्स आपको जानने के लिए तो मिलेंगे, ठीक है। ज़्यादा टफ भी ना हो करंट अफेयर्स की आपका मनोबल ही टूट जाए। मॉक ऐसा लगाइए जो बैलेंस बनाए, ऐसा नहीं कि स्टूडेंट का लेवल जो है गिरा दे बिल्कुल। स्टूडेंट का ऐसा लगा कि मैंने तो कुछ पढ़ा ही नहीं और मेरा एग्ज़ाम नहीं कटे, हालांकि वो अच्छा कर सकता था, पर मॉक ही उसने ऐसा लगाया कि इतना टफ था कि उसका जितना भी उसने पढ़ा था वो सब उसका बेकार चला गया, व्यर्थ व्यर्थ चला गया। तो इस तरह से काम मत कीजिएगा, करंट अफेयर्स पढ़िए, सिंपल रखिए अपनी स्ट्रेटजी। आई ये जो तीन एग्ज़ाम मैंने आपको बताए, इनको एनालाइज कीजिए कि करंट अफेयर्स में क्या-क्या पूछा गया है और क्या ये आपके मटेरियल में था, ठीक है, और कितने करंट अफेयर्स क्वेश्चन आप, मतलब कितने क्वेश्चंस जो ओवरऑल पूछे गए इन एग्जाम्स में आप करंट अफेयर्स से संबंधित थे और उन्हें कर सकते थे। तब आप ये पाएंगे कि ये तो बहुत बड़ा मैजिक हो गया कि मैं केवल मैं स्टैटिक भी ना पढ़ता, मैं बैंकिंग अवेयरनेस भी ना पढ़ता, मैं केवल करंट अफेयर्स के सारे क्वेश्चन सही करके आता, सारे भी ना मान लिए, चलिए सौ में से निन्यानवे क्वेश्चन मैं सही करके आता, ठीक है, तब भी मेरा क्वेश्चन, तब भी मेरा अच्छा खासा स्कोर बन जाता। इस बात को दिमाग में रखिए, ज़्यादा इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा स्ट्रेटजी के चक्कर में आपको नहीं पड़ना है, ठीक है। तो कुल मिलाकर बात ये थी। अब एक बार अगर आप करंट अफेयर्स पढ़ लेंगे तो अगर आप चाहते हैं बैंकिंग अवेयरनेस की तैयारी करना, तो ये विजेता नाम का एक स्पेशल बैच अवेलेबल है current affairs fund ऐप पर, इसको आप देख सकते हैं। डेमो लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं, स्टार्टिंग के टू लेक्चर्स के पीडीएफ भी अवेलेबल हैं, तो देख लीजिएगा। अगर आपको पसंद आए तो आप इसको बाय कर सकते हैं, काफ़ी कुछ आपको जानने के लिए मिलेगा। और ये केवल आपका इसी एग्ज़ाम में नहीं, बल्कि मैं तो ये कहूँगा जो समझ रहे हैं कि उनका इंटरव्यू तक वो पहुँच जाएंगे, इंटरव्यू के लिए सबसे मेन रहेगा ये वाला बैच। बैंकिंग अवेयरनेस कंप्लीट आपकी हो जाएगी, उसके बाद आपको ह्यूमैनिटीज़ वाले क्वेश्चन पूछने होंगे कि आपने ये फील्ड के चुना, आप इससे पहले कहाँ थे, ठीक है, और क्या क्या कर रहे थे, ये सभी। बैंकिंग अवेयरनेस आपका इस बैच से कंप्लीट हो जाए। केवल थ्री डबल नाइन की कॉस्ट पर एक साल की वैलिडिटी के साथ ही बैच आपको प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये बात आप याद रखिएगा।
टोटल थर्टी लेक्चर्स है वीडियोस प्लस पीडीएफ फॉर्मेट में। और बाकी Current Affairs तो आप जानते ही हैं, वन ईयर पैकेज है, इसको आप बाय कर सकते हैं, ठीक है। इसमें क्विज भी हमने दिए हैं। कोई भी जानकारी आप चाहते हैं तो ये हमारा कस्टमर केयर नंबर है, इस पर आप हमको व्हाट्सएप भी कर सकते हैं या फिर कॉल करके भी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी डाउट होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए, Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Thank you guys.